नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वगते दोसों आपके घर्षे पांच हाथ की दूरी पर मिट्टी में दबा है यहां खजाना दोसों समय रहते देख लीचिए कि किस जगह यह खजाना है जे दोसों आपकी पूरी जिन्दगी बदल जाएगी जे दोसों हम कि देख आपकी जरुत होती है किनकी पह्चान करने की कि आकिर लीचिरा फ़ूरी यह घर्चाना आपको मिल शकता है जापी अश्वाद्म दोसों भी्टीयो को दूस Lewis ले कर दो इस वीडियो में हम शबी महत्पुन जानकरी को बारें बात करेंगे कि जोति शास्त कि नुशार केश्वी आप इस खाजाने को प्राप्त कर सकते हैं शाथिसाथ दोस्तों इन्हें शबी के लिए आपको पर जूंकाल में कौन शी शाउदनिया नकनी है आने वाले शुर्ण मे इस वीडियो में गरह के गोज़र पर निर्मित हैं जो कि आप शिवी करिए बहुत ज़्यादा बागिशाली शावित होंगे और दोस्तों खाज जनकरे आप शिवी को बता दें कि आने वाले तीन दिनों के अंदर गरह की परवल इस्तिती बन रही है कि यह खाजाना आपको भी मिलने वाला है तो दोस्तों तीन दिनों के अंदर कोउशी गरह की विज्विक घिक देख रहे हैं दोस्व वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जै महालक्ष्मी लिख दें माता लक्ष्मी का अशी मश्रवाद आप शिवी को प्राप्त होगा और यह धन आप शिवी को प्राप्त होगा जिया दोसों बात करते हैं शुरुवात करते हैं बगवान श्री किष्ण के एक बहुत अच्छे ग्यांद से दोस्व एक व्यक्ति मंदिर जा रहा था अपने पांच चाल के पुत्र के शाथ आरती का श्रम हो गया था वह व्यक्ति ने देखा कि जब आरती गा रहा है तो मेरा गख गगः पुरा शुना दिया भगवान जी को और कहा की इन्ज शब्दों से अपने आप प्रातना बना लो दुनिया दिखावा देखती है नियत नहीं भगवान नियत देखते हैं दिखावा नहीं जीया दोसों और दोस्तों हमें भी अपने जुनकाल में कभी भी दिखावार नहीं करना चाहिए, हमारी पास कुछ हो या ना हो, लेकिन सर्चे सर्धा के इशाथ हमें इश्वर को फुकारना चाहिए, अगर हमें मंदिर जाने के पेशे ना भी हो, तो दोस्तों घर्षे ही आपको हमें इश इश्वर को अश्मरन करना चाहिए हमें इश्वर का शिर्वाद आवशी प्राप्त होगा क्योंकि इश्वर हमारी दिखावे को नहीं हमारी नियत हमारी शर्दा और हमारी भक्ती को देखते हैं तो दोस्तों भगवान श्री किष्ण के इस भक्त का ज्यान अगर आपको अच् आपके घर शे पांच हात की दूरी पड़ जो खजाना है आपको केशी मिल सकता है तो दोस्टों वीडियो को अन्त तक दिखेगा कि दोस्टों के मद में हम आपको कुछ यसे मंतर बताने वाले हैं कुछ यसे गुपत उपाय बताने वाले हैं जिने अगर आप शुन लेंगे तो दोस्तों आप इस खजाने के तह तक जा पाएंगे, तो दोस्तों अंत तक देखेगा, तो आई दोस्तों बात करते हैं, दोस्तों सबसे पहले आपको बजा दी, कि खजाना पुरकपती का दिया हुआ, हमारी लिवर्दान होता है, हमारे घर में, हमारे आश्पास में, हमार आपको करना क्या है कि आने वाले तीन दिनों के अंदर अपने मन को शुद्ध करना होगा जे दूसों शबद से प्रसानि की प्राप्टी करने के लिए आपको अपने हिर्दै को 물 रख करना होगा के अधिना मालक्ष्मी को प्रेश्व Xuयर करना करना होगा जिया दोस्वं तीन दिनों के ही अंदर यह धन प्राप्ति के परवल योग बन रहे हैं और दोस्वं कुछ उपाईं को भी आपको करना होगा ताकि आप इस घजाने की तह तक जाश रकें जे दोस्वं सब से पहले दोस्वं आपको बता दें कि शुबह ही उठकर आप बने उपर नहा दोकर घंगा स्ल चिंटा लें और दोसों शब से पहले आपको माङ्श्मी की आरती करनी है जैंतों द्यांट शुनिएगा कि माा लक्ष्मी की आरती करनी है अपने मन को शुद्ध करना है और मां लक्षमी की चरणों में अपने मस्तस को रख कर दोसों पांच बार मां के आगे शिर जुकाना है कि हे मां हे मां लक्षमी अब लोट आ हमारे घर हमसे जो भूल होई वह हमें माप कर दे हम तेरे आगे हम आपके चरणों में अपने शिर को जुका आगे आगा जूख जाएं और यह विनिती करें दोस् sew माह आपके वजी सुनेंगे शादिव साथ Doss vocês में आप माँ comments का जाप करें कों भूर्व भूषव है इस मंत्र का गाहितरी मंत्र का दोस्तों आप जाप करें दोस्तों यकीन मानिये इनसे मालक्षमी पर्षन हो जाएंगी और आपके इन मंत्रों से आपके इन बातों से मालक्षमी की अशिम कृपा आप शुबी को प्राप्त होगा और दोस्तों इस खाजाने तक जाने का आपको रास्ता कैसे मिलेगा आए दो दोस्टों बात करती है धाफ झेलाव कोई भी करते हैं तो जौंकę ज सबसे और दिन भर में अपनी जुनकाल में प्वकति आपकी शात कहते हैं उनके शमने कभी भी पेशों के लिएकर बात नहीं करनी है ज्या दोस्तों ध्यान रखिएगा कि अगर आप पेशों के बारे में किसी देवा रतलाप करते हैं तो दोस्तों ये धन पाने की जो चमक है आपके भागे में दोस्तों ये खोशकती है कि दोसों मालक्षमी जिने को भी धन देती है दोसों वो धन का गुनगान नहीं करता जिया दोसों वो चुपकेशे उसे धन को प्राप्त करते है जिया दोसों और अगले तीनी धिनों के अंदר आपको इस बात का ध्याना कना है शादिर साथ दोस्तों आप शबी को बता दें कि तीनी दिनों के अंदर आप शबी की जुनकाल में आपको तीन बड़े शंकेत भी मिलने वाले हैं जोगि दोसों रात को शपने में आपको एक एशा शंक्यत मिलेगा कि आपके घर में बारिश हो रही हो और वसी बारिश में आप भीग रहे हो जोगा दोसों एशी शपने आप शबी के जुनकाल में आपकी खुशबरी को दर्शाता है ये दोस्तों ध्यान से सुनीगा अगर आपके घर में एशी बारिश हो जिन में आपको उसकुशी से जुम रहे हो तो दोस्तों यकीन मानिए ये आपके अच्छाई का शपर होगा इसको प्राण दोस्तों आप शपर को बता दें कि रात को शोने से पले शिरहने में आप एक लोटा जल रख कर उसमें थोड़ा शाहद मिला दें और मान लक्षमी के मंत्रों का जाब करके दोस्तों सुभा उश्पानी को पिजाएं और दिन भर आप जिस कारियों को कर रहे हैं तो दोस्तों ध्यान रहे कि कोई भी कारिय करने से पहले उनमें चिचेड़ाद पन आप बिलकुल ही ना लाएं कि दूसकी दिनों के अगर आप इन शवी बातों का ध्यान रहें इन शभी कारी को करते रहेंगे यह धन महलक्ष्मी साथ आप को बता दे कि अगर आपके जुनकाल में अगले तीन दुरों के अंदर एकेशी इस्त्री आजाए एकेशी दीब महिला आजाए जो आपको पेशों के बारे में बताएगी खुद कि आपके पाश पेशे हैं हमें कुछ पेशे उदार दीजिए या फिर पेशों से जुड़ा कुछ भी बा प्राफ्ट होगा जो की आपके घर्षे ही पाश में है आपके घर्षे 5 हाथ की दूरी पर है जिसान कौन है उनसे दूस्तों आपको 5 हाथ की दूरी नाप लेनी है ध्यान से सुनिएगा कि दोस्तों उत्तर और पुर्व के कौन में जो भी कौन आते हैं उन्हें इशान कौन करते हैं उन्से पांच हाथ की दूरी माप लेनी है और दोस्तों उस दूरी पर जाकर दोस्तों आपको रात में दोस्तों छोटा शा फूल ल करना है दूसम और देखेंगे यंदर एक अलगी एनर्जी आएंगी और आपको दोस्तुं पता चल जाएगा कि यह खजाना इसी जगह है और दोस्तों आपको करना क्या है कि अगले दिन उस खजाने की तह तक जाने के लिए दोस्तों अमरित बेला का आपको शहरा लेना होगा यानि कि दोस्तों तिन शी पांच बजे की बीच आप उस जगह जाकर दो हाथ गर्ड़ा करके देखिएगा तो दोस्तों उस जगह आपको पुरोजों का छुपा हुआ खजान मिलेगा मालक्षमी का दिया हुआ वर्दान मिलेगा दोस्तों इंचे आप शुभी का जीवन बदल जाएगा दोस्तों प्रण्दों ध्यान रहे कि जब भी आपको यह खजाना की प्राप्ति हो जाए तो दोस्तों अपने जुनकाल में किसी को भी आप इनके बार में न बदाए दोस्तों जब आपको यह धन मिल जाए तो दोस्तों आपको क्या करना है दोसों आप शुब बता दें कि इस धन को ले जाकर आप जिश तिजोरी में रखेंगे जहाँ पर भी रखेंगे दोसों वहाँ पर रकने है पहले रोली नी लाल सिंदुर में थोड़ा सा जल मिला कर पेश बना लें और दोस्तों इन्हें पीफल के पत्ते में लगा लें और इनके चिकनी तरफ उस रोली में हिंग लिखें और उसे देवी मांग को और पीद कर दें यानि उस तीजोरी पर रख दें इसे दोस्तों आपका धन का जो योग है वह बढ़ने लगेगा और आपके घर में कभी भी ध द्धन की कमी नहीं होगी मालक्षमी कवाश बना रहेगा तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आज को यह वीडियो आप शबी को पशन्द आया है पशन्द आये तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श्रा लाइक जरू करें और इनके लिए कमेंड बॉक्स में लिख दें जै मा लक्षमी और दोस्तों और इश्यतिक जनकारी के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें धन्यवाद